नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24, मैं हूं श्रेया आपके साथ। cm nitish kumar की पार्टी JDU में अचानक से सियासी बवाल मच गया। एक बार फिर कहा जाए तो टूट देखने को नजर आ रही है। cm nitish kumar में जब अचानक से संगठनात्मक बैठक बुलाई थी JDU के प्रदेश कार्यालय में, जिसमें तमाम नेता, मंत्री और अध्यक्ष पहुंचे थे, उसी प्रकार Bijendra Yadav जब वहां पहुंचे तो उन्होंने ऐसा बयान दे दिया पत्रकारों के बीच। उसके बाद ना सिर्फ वो सोशल मीडिया पर बल्कि सियासत में भी इसके कारण काफी ज्यादा बवाल मच गया है। उन्होंने ये कह दिया कि वो JDU के पार्टी में अब नहीं है, उनको क्यों बुलाया गया है, जिसको लेकर लोगों में काफी ज्यादा कहा जाए तो आश्चर्यजनक ये घटना घट गई है, क्योंकि अचानक से ऐसा क्या हो गया जिसके लेकर इतने ज्यादा वो नाराज हो गए, इतना ज्यादा गुस्सा हो गए कि अपने आप को ये तय करार कर दिया कि वो उस पार्टी का ही हिस्सा नहीं है। क्या है ये पूरी खबर, आइए आपके बीच साझा करते हैं, बने रहिए हमारे साथ। असल में क्या हुआ था कि जब Bijendra Yadav को मीटिंग के लिए बुलाया गया था तो उनकी तरफ से ये दिखाया गया था कि उन्हें पोस्टर की तस्वीर रहेगी, पर बाद में जब पोस्टर छप गई तो पोस्टर में उनकी तस्वीर नहीं देखी गई थी, जिसके बाद वो नाराज हो गए और ये नाराजगी उनके चेहरे पे साफ-साफ झलक रही थी। वो पत्रकारों के बीच भी ऐसे बयानबाजी करते हुए नजर आए कि वो इस पार्टी का हिस्सा नहीं है और उन्हें क्यों बुलाया गया है। वो अपने कहा जाए तो वो JDU के ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा दिखे और काफी ज्यादा नाराज दिखे कि आखिर उनके साथ ऐसी नाइंसाफी अगर की गई तो क्यों गई, क्यों की गई। बिहार की राजधानी पटना में जैसे कि जनता दल यूनाइटेड के नेताओं की बैठक की, जो जिसमें अजीब व्याख्या के दरअसल हुई, जिसमें सरकार में मंत्री और मुख्यमंत्री nitish kumar के पुराने साथी Bijendra Yadav को लेकर मीडिया में खबर आ रही थी कि वो पार्टी से नाराज है। इस बैठक में शामिल होने आए Bijendra Yadav ने यहां तक कह दिया कि वो जनता दल यूनाइटेड के नहीं है। हालांकि मीटिंग से बाहर निकलने के बाद उन्होंने कह दिया कि वो तो सिर्फ मजाक में बोल रहे थे। पार्टी कार्यालय में जो बैठक थी उसके पहले Bijendra Yadav मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि हम जनता दल में नहीं हैं और कहा कि हमें क्यों ही बुलाया गया है। nitish kumar के इस मंत्री के बयान को लेकर आ, कहा जाए तो का, काफी ज्यादा सियासी बवाल मचा हुआ है। बिहार के ऊर्जा मंत्री और JDU के वरिष्ठ नेता बीरेंद्र प्रसाद यादव ने मीटिंग से निकलने के बाद जैसा कुछ कहा और बात कही, Bijendra Yadav ने कहा कि 2025 में nitish kumar के नेतृत्व में मजबूत सरकार बनेगी। पत्रकारों ने जब सवाल किया कि अपने बैठक में जाने से पहले वो गुस्से में नजर आ रहे थे तो और आप JDU में नहीं है, ऐसा बयान भी दे रहे थे। इस पर उन्होंने कहा कि तो मैं ये तो मैं मजाक में कह रहा था, ऐसा कोई बात नहीं है। बताया जा रहा है कि Bijendra Yadav जो है उन्होंने शुरू के में दिए गए बयान को लेकर मीडिया रिपोर्ट में कहा जा रहा था कि वो पार्टी कार्यालय में बाहर लगे पोस्टर्स में अपनी तस्वीर ना देखे जाने की वजह से नाराज दिख रहे हैं।
आप, आपको बता दें कि पटना में JDU कार्यालय के भीतर कपूर सभागार में JDU में एक बड़ी बैठक आयोजित हुई थी। JDU में राष्ट्रीय और प्रदेश स्तर पर नई टीम बनने के बाद इस बैठक को काफी अहम माना जा रहा है। खुद मुख्यमंत्री nitish kumar रविवार को अचानक JDU कार्यकर्ता में पहुंचे थे। JDU कार्यालय में आयोजित इस बैठक की अध्यक्षता JDU को राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा और प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा कर रहे थे। इसमें JDU ने प्रदेश स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक लगभग सभी बड़े नेता मौजूद रहे। हालांकि cm nitish kumar इस बैठक में मौजूद नहीं थे। तो जैसा कि आपने इस खबर में सुना कि किस तरीके से वीरेंद्र यादव के एक बयान से लेकर काफी ज्यादा सियासी पारा चढ़ चुका है लोगों में। आखिर अगर उन्होंने ऐसा कहा तो क्यों कहा, और अगर उन्होंने नाराजगी जताई तो क्यों जताई, और अगर उनके अगर उनके पोस्टर में कहा जाए तो तस्वीरें नहीं आई थी तो तस्वीरें ना देने की क्या वजह हो जाती है, ये देखने वाली बात हो जाती है। इस पूरे मामले को लेकर और इस अचानक से बुलाई गई मीटिंग को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ऐसे ही तमाम न्यूज और एक्सक्लूसिव खबरों के लिए आप देखते रहिए ek news24। अगर आप हमें YouTube पे देख रहे हैं तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमें फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमें लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। धन्यवाद।